हरे कृष्णा। वैशाख मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि, जिसे अक्षय तृतीया भी कहते हैं, अगले 20 दिनों तक चंदन यात्रा महोत्सव मनाया जाता है। वैशाख के महीने में जब अत्यंत गर्मी होती है तो भक्तों की इच्छा होती है कि वे भगवान के दिव्य शरीर को ठंडक पहुंचाए, इसीलिए वे 21 दिनों तक चंदन यात्रा का उत्सव मनाते हैं। प्रत्येक भक्त अपने हाथों से चंदन घिसकर उसका लेप भगवान के अर्चा विग्रह को लगाते हैं। ये एक ऐसी लीला है जो भगवान अपने भक्तों के साथ प्रेम आस्वादन के लिए करते हैं। कहते हैं कि भगवान Jagannath जी ने स्वयं राजा इंद्रद्युम्न को आदेश दिया कि वैशाख ज्येष्ठ के महीने में चंदन यात्रा का उत्सव मनाया जाना चाहिए। इसीलिए आज भी पुरी धाम में भगवान के उत्सव मूर्तियों को चंदन का लेप लगाया जाता है और नरेंद्र सरोवर में नौका विहार कराने ले जाया जाता है। इस उत्सव से जुड़ी एक और अद्भुत लीला है। एक बार जब श्रील माधवेंद्रपुरी ब्रज में गोवर्धन परिक्रमा कर रहे थे, तब रात के समय श्री गोपाल जी के विग्रह उनके स्वप्न में आए और माधवेंद्रपुरी जी को जगन्नाथपुरी जाकर मलयगिरी से चंदन लाए और उसका ताप मिटाए, ऐसा आदेश दिया। भगवान की आज्ञा अनुसार आनंदित होकर श्रील माधवेंद्रपुरी पैदल ही जगन्नाथपुरी को निकले। वहां पास में उन्होंने रमुना गांव में श्री गोपीनाथ जी का सुंदर मंदिर देखा और मंदिर में भगवान की सेवा देखकर उन्हें इच्छा हुई कि क्यों ना वो भी ऐसी सेवा सीखकर गोवर्धन में गोपाल जी को ऐसी ही उत्तम श्रेणी की सेवा प्रदान करें। और फिर वे बहुत सारा चंदन लेकर जगन्नाथपुरी से वृंदावन की ओर चल पड़े। रात में जब वो रेमुना में विश्राम कर रहे थे तो पुनः गोपाल जी उनके स्वप्न में आए और उनसे कहने लगे कि मैं तुमसे अति प्रसन्न हूँ कि तुमने इतनी दूर से चंदन का प्रबंध किया, इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुम ये चंदन यहीं पर कपूर के साथ मिलाकर घिसो और श्री गोपीनाथ जी को उसका लेप लगाओ, क्योंकि गोपीनाथ जी और मुझ में कोई अंतर नहीं। इस प्रकार श्रील माधवेंद्रपुरी ने रमुना में स्थित श्री गोपीनाथ के विग्रह को चंदन का लेप लगाया। भगवान श्री कृष्ण हर प्रकार के ऐश्वर्य से परिपूर्ण हैं, उन्हें किसी भी सुविधा की कोई आवश्यकता नहीं। लेकिन भगवान भावग्राही जनार्दन भी हैं, वे हमेशा अपने भक्तों का भाव ग्रहण करते हैं। लेकिन जब भक्त प्रेम भाव से भरा हृदय उन्हें अर्पित करते हैं तो वे उसे सहर्ष स्वीकार करते हैं और अपने प्रिय भक्तों को उनकी सेवा में संलग्न होने का असंख्य अवसर प्रदान करते हैं। इसीलिए चंदन यात्रा महोत्सव भगवान और उनके भक्तों के प्रति प्रेम भरे आदान प्रदान का अनोखा उत्सव है। इस दिन आप भी अपने स्थानीय ISKCON मंदिर में चंदन से अलंकृत भगवान के सुंदर विग्रहों के दर्शन करें और चंदन सेवा में संलग्न होकर भगवान के प्रति प्रेम भाव व्यक्त करने का अवसर प्राप्त करें। धन्यवाद। हरे कृष्णा।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna टेलीविजन और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.